हेलो दोस्तों, मैं Agrasen arya और आज हम लोग एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट मुद्दे पर बात करने वाले हैं, क्योंकि आप जानते होंगे कि यूपी बोर्ड क्लास ट्वेल्थ के भी एग्ज़ाम कैंसिल कर दिए गए हैं और हाई स्कूल के एग्ज़ाम को पहले ही कैंसिल कर दिया गया था। तो बच्चों के दिमाग में एक बात चल रही है, आखिर एग्ज़ाम तो कैंसिल हो गए हैं लेकिन उनको नंबर किस प्रकार दिए जाएंगे, किस बेस या किस आधार पर नंबर दिए जाएंगे, आखिर क्या होगा नंबर देने का तरीका, किस बेस पर उनको नंबर प्रोवाइड कराए जाएंगे। तो आज हम लोग इसी मुद्दे को लेकर के पूरा डिस्कस करने वाले हैं। और एक बात याद रखिएगा, आप यहाँ पर जब देखेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा कि आपके साथ क्या होने वाला है। आपके साथ क्या होने वाला है का मतलब है कि आपको किस प्रकार नंबर दिए जाएंगे, आपको पूरा स्पष्ट यहाँ पर बताया जाएगा। ठीक है, तो अगर हम बात करें कि किस प्रकार नंबर दिए जाएंगे तो बच्चों को तीन कैटेगरी में बांटा जाएगा। आखिर तीन कैटेगरी वो क्या है, मैंने यहाँ पर लिखी है, इनका क्या मतलब है मैं भी आपको एक एक करके समझाने वाला हूँ। आपको मैं सबसे पहले मैं बता दूं कि अगर इसके बाद में भी, समझाने के बाद में भी अगर आपकी कोई क्वेरी बच जाती है, कोई क्वेश्चन बच जाता है, अगर कुछ भी समझ में नहीं आता है तो आप आज शाम को हमसे संपर्क कर सकते हैं। मतलब आज हम शाम को छः बजे लाइव आएंगे इसी चैनल पर, आप जुड़ सकते हैं और अपने प्रश्न हमसे रख सकते हैं और मैं उनका पूरा का पूरा जवाब देने का प्रयास करूंगा। ठीक है, तो चलो आज की इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग पढ़ने वाले नहीं हैं बल्कि एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट मुद्दे पर बात करने जा रहे हैं। तो हम लोग ये समझना चाह रहे हैं आखिर कि कैसे नंबर दिए जाएंगे बच्चों को, कि आखिर वे संतुष्ट भी हो जाएं और किसी को कोई प्रॉब्लम भी ना हो। तो मैं आपको एक बात बताने वाला हूं, शिक्षा मंत्री ने ट्वीट करके एक तरीका अपना सुझाया है, आखिर क्या सिस्टम होगा नंबर देने का, बच्चों को क्या बेस होगा, क्या आधार होगा नंबर देने का, इसके बारे में उन्होंने ट्वीट किया है और ट्वीट में जो बताया है उसी के आधार पर मैं आपको बता रहा हूं। ठीक है, सुनिएगा। सबसे पहली बात मैं यहाँ से मिटा देता हूं, आज मैं शाम को छह बजे लाइव आने वाला हूं, आप जुड़ सकते हैं हमसे और अपने क्वेश्चन कर सकते हैं। और एक मैं बात बता देता हूं, अगली क्लास मतलब अब की बार जो इंटर में बच्चे आने वाले हैं तो उनके लिए मैं क्लास कब से स्टार्ट कर रहा हूं मैं लाइव में ही बताऊंगा, तो आप आकर के अवश्य जुड़िएगा। ठीक है, तो चलो देखते हैं। सबसे पहले मैंने अभी बताया कि तीन कैटेगरी में बच्चों को बांटा जाएगा और इसी बेस के आधार पर उन्हें नंबर दिए जाएंगे। आखिर क्या है वो तीनों कैटेगरी? पहली है टेंथ प्लस इलेवेंथ, मतलब बच्चों को जो नंबर दिए जाएंगे उन्होंने जो बच्चे इंटर को अभी पास नहीं किए हैं अब की बार उनको प्रमोट किया गया है, उनको नंबर उनके हाई स्कूल की मार्कशीट में जो भी नंबर होंगे वो नंबर, उसके बाद में इलेवेंथ का जो एग्जाम हुआ है, एनुअल एग्जाम जो आपकी वार्षिक परीक्षा हुई थी, उसके नंबर जोड़ करके उनका एवरेज निकाला जाएगा और उसी के आधार पर आपको नंबर दिए जाएंगे। अब आपको ये समझ में नहीं आ रहा होगा आखिर ये क्या सिस्टम है, तो मैं आपको बताता हूं। मान लिया कि आप हाई स्कूल में जो नंबर लाए थे, आपकी मार्कशीट में जो नंबर है वो है 72%। मान लिया कि 72% आप नंबर लेके आए हाई स्कूल में, और उसके बाद में इलेवेंथ में जो आपकी वार्षिक परीक्षा हुई थी उसमें आपके अगर नंबर आए हैं मान लिया 68%, आपके जो भी आए हों, ज़्यादा आए हों, इससे कम आए हों, मैं एक एग्जांपल लेकर के चल रहा हूं कि आप 78% लेके आए हैं हाई स्कूल में और 68% लेके आए हैं इलेवेंथ में आपकी वार्षिक परीक्षा में, तो इन दोनों को ऐड करके, मतलब इसका जो एवरेज होगा, एवरेज औसत होगा जो इसका, इसके आधार पर आपको नंबर दिए जाएंगे। मान लिया कि 72 और 68 दोनों को ऐड करिएगा, एवरेज आपको निकालना आता ही होगा, 72 प्लस 68 और बाई 2 कर दीजिएगा तो ये आपका आ जाएगा 70, मेरे ख्याल से 70 आ जाएगा, हाँ 70 आ जाएगा, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि आपको 70% नंबर मिल सकते हैं अगर आप इस तरह से आपने हाई स्कूल पास किया है और इलेवेंथ पास किया है तो आपको इस तरह से नंबर दिए जाएंगे। आपका जो हाई स्कूल का परसेंटेज होगा वो, और आपका जो इंटर, इंटर मतलब फर्स्ट ईयर का जो आपका परसेंटेज होगा, उन दोनों परसेंटेज को जोड़ करके और उसी के आधार पर उसका औसत निकाल लिया जाएगा इस प्रकार से, और उसी के आधार पर आपको नंबर दिए जाएंगे, आपकी मार्कशीट बन जाएगी, ठीक है। अब हम बात करते हैं दूसरे तरीके में। दूसरा तरीका क्या है? तरीका एक बच्चे के लिए एक ही तरीका अपनाया जाएगा, ठीक है। अब सुनिएगा, जिन बच्चों ने इलेवेंथ का एग्जाम नहीं दिया है, मतलब कहने का यह है, मान लिया कोविड के कारण इलेवेंथ का एग्जाम भी कुछ बच्चों का नहीं हो पाया होगा, ठीक है। तो जिन बच्चों ने इलेवेंथ के एग्जाम नहीं दिए हैं उनका जो ट्वेल्थ प्री बोर्ड का एग्जाम हुआ है उसके नंबर ऐड किए जाएंगे। कहने का मतलब है टेंथ का तो नंबर लिए जाएगा आपका, जो हाई स्कूल की मार्कशीट बनी थी उसमें जितना परसेंट होगा वो, और साथ ही साथ में आपने जो ट्वेल्थ की प्री बोर्ड परीक्षा दी है उस प्री बोर्ड परीक्षा के नंबर को जोड़ करके उसका औसत निकाल करके आपको नंबर दिए जाएंगे और आपका परसेंटेज तैयार हो जाएगा। तो कहने का मतलब है आप इसी प्रोसेस से निकाल सकते हैं। मान लिया टेंथ में आपके 72% थे और ट्वेल्थ जो प्री बोर्ड आपने एग्जाम दिया होगा अभी अभी कुछ दिनों पहले, तो इसमें जो आपका मान लिया कि आपने इस, इसी को मान लेते हैं कि 68% दिए पाए हैं तो इन दोनों को ऐड करके इसका हाफ किया जाएगा तो ये आ जाएगा 70% आपको नंबर मिल जाएंगे इंटर में, ठीक है। तो ये आधार रहने वाला है। अब बहुत सारे बच्चे तो ऐसे होंगे जिन्होंने फर्स्ट ईयर का भी एग्जाम नहीं दिया, मतलब उन उसका भी डाटा नहीं है उनके पास, क्योंकि कोविड के कारण पिछली बार भी एग्जाम नहीं हो पाए थे कुछ लोगों के, और जिन्होंने ट्वेल्थ प्री बोर्ड भी नहीं दे पाया क्योंकि हर जगह पर प्री बोर्ड नहीं हो पाए हैं, तो ऐसी स्थिति में उस बच्चे में क्या किया जाएगा, मतलब उस बच्चे को कैसे नंबर दिए जाएंगे। तो याद रखिएगा, जिन बच्चों ने केवल टेंथ किया हुआ है, ना तो इलेवेंथ का उनके पास मार्कशीट है, ना ही ट्वेल्थ का प्री बोर्ड दे पाया है, ऐसी स्थिति में उनको ट्वेल्थ में जो नंबर मिलने वाले हैं वो नंबर का तरीका होगा, इनको नंबर नहीं दिए जाएंगे, केवल इसमें लिखा होगा प्रमोटेड। ओके, क्या लिखा होगा? प्रमोटेड। केवल उनकी मार्कशीट में प्रमोटेड लिखा होगा और उनको नंबर नहीं दिए जाएंगे। तो आपको ये स्पष्ट हो गया होगा। और मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बताने वाला हूं, सुनिएगा। टेंथ प्लस इलेवेंथ का ऐड होकर के आपको मिल सकता है। अगर आपने इलेवेंथ नहीं किया है, ऐसी सिचुएशन में आपको क्या किया जाएगा, ट्वेल्थ के प्री बोर्ड को ऐड कर लिया जाएगा टेंथ के साथ में, इसका एवरेज निकाल करके नंबर दिए जाएंगे आपको। और जो जिन बच्चों ने ना तो प्री बोर्ड दे पाया है और ना ही उनके एग्जाम हुए थे इलेवेंथ वाले, ऐसी स्थिति में क्या होगा, ऐसी स्थिति में आपको नंबर नहीं दिए जाएंगे, आपका परसेंटेज नहीं दिखाया जाएगा, ओनली आपको प्रमोटेड लिख करके, अ, मार्कशीट मिल जाएगी। ठीक है, अब आप सोच रहे होंगे कि जिन बच्चों ने ये इस कैटेगरी में जो बच्चे होंगे जिन्होंने ना तो ट्वेल्थ इलेवेंथ का दे पाया ना ही ट्वेल्थ प्री बोर्ड दिया है, ऐसी स्थिति में उनका प्रमोटेड लिखा होगा और ऐसे बच्चे बहुत ही असंतुष्ट होंगे अपने रिजल्ट से। उनके लिए क्या विकल्प है? तो याद रखिएगा, उनके लिए भी एक विकल्प दिया गया है कि अगर जिन बच्चों की मार्कशीट में प्रमोटेड लिख करके केवल आता है, ऐसी स्थिति में वे बच्चे बाद में एग्जाम दे सकते हैं अगर वो चाहें। ठीक है, अगर आप चाहते हैं तो वो बच्चे बाद में एग्जाम दे सकते हैं और अपने जो रिजल्ट उनका जो भी होगा अपनी परफॉर्मेंस के हिसाब से वो अपना नंबर ला सकते हैं। ठीक है, और ये जो बात है वो तीनों में लागू होगी। अगर इस वाली कैटेगरी के भी बच्चे अगर अपने रिजल्ट से संतुष्ट नहीं हैं या फिर इस वाली कैटेगरी के बच्चे अपने रिजल्ट से संतुष्ट नहीं हैं, तो ये सभी स्टूडेंट्स क्या कर सकते हैं, वो एक फॉर्म फिल करेंगे और इसके बाद में आप वो जाहिर करेंगे कि हम इस रिजल्ट से असंतुष्ट हैं और हमें दोबारा एग्जाम देने का मौका दिया जाए, तो वो आपको एग्जाम देने का मौका देंगे और उसके आधार पर आपका रिजल्ट दोबारा बना दिया जाएगा। ठीक है, तो अभी के लिए यही न्यूज़ आई है कि आखिर, अ, कैसे दिया जाएगा, अ, इंटर वाले बच्चों को कैसे नंबर दिए जाएंगे, इसके बारे में मैंने जानकारी बताई आपको। मेरे ख्याल से अच्छा लग, लगा होगा। और मैं आपको एक बात और बता दूं अगर आप एग्जाम देना चाहते हैं तो याद रखिएगा, पढ़ाई अभी मत बंद करिए, कंटिन्यूअसली पढ़ाई करते रहिए, क्योंकि अभी आपको एग्जाम देना पड़ सकता है। हो सकता है आपका कुछ रिजल्ट आया और बेकार आ गया, आप अपने रिजल्ट से असंतुष्ट हैं, तो ऐसी स्थिति में आप क्या करेंगे, तो ऐसी स्थिति में आपको एग्जाम देने का मन होगा और तब आप एग्जाम दे सकते हैं। लेकिन अगर तैयारी नहीं होगी तो आप एग्जाम कैसे देंगे? तो इसलिए आप अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रखें तब तक जब तक आपका रिजल्ट ना आ जाए। ओके, तो रिजल्ट का इंतजार करिए और पढ़ाई को कंटिन्यू रखिए। अगली जो क्लासेस हैं, जो, अ, 2022 में एग्जाम देंगे इंटरमीडिएट बच्चे, उन बच्चों के लिए इस कोचिंग में, अपनी ARYA COACHING में भी इस क्लासेस स्टार्ट होने जा रही हैं। मैं इसकी टाइमिंग के बारे में कब से स्टार्ट हो रही हैं ये सारी बातें लाइव आकर के 6 बजे, आज ही 6 बजे 6 पी एम को, ठीक है, मैं लाइव आकर के इसके बारे में जानकारी दूंगा पूरी की पूरी। और अगर आपको कोई भी क्वेश्चन रह गया है तो आप आकर के पूछ सकते हैं, वहां पर लाइव में ज्वाइन हो सकते हैं, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं, फिर क्या मिलते हैं, फिर 6 बजे हम आपको मिलते हैं। तब तक के लिए गुड बाय, ठीक, और पढ़ाई करते रहिए। एग्जाम कैंसिल हुआ तो क्या।